Hello friends, स्वागत है आप सभी का रवि सर के वाले में। तो चलिए आज की वीडियो को करते हैं शुरू। आज की वीडियो लेके आए हमें उत्तराखंड के भूगोल का पार्ट थ्री। इससे पहले मैंने पार्ट टू कर दिए हैं, आप उनके लिंक डिस्क्रिप्शन में दिए हैं, उनको देख सकते हैं, जिनमें मैंने उत्तराखंड के हिमालय के बारे में बताया है और स्थिति और विस्तार सभी को मैं कवर कर लिया है। तो आज हम बात करेंगे उत्तराखंड के प्रमुख दर्रों के बारे में, जिसमें हम महत्वपूर्ण दर्रे जो कि उत्तराखंड के हैं, लिपुलेख, नीति दर्रा, माड़ा दर्रा, इस प्रकार के सभी दर्रों को हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ये वीडियो समूह ग्राम विकास अधिकारी, ग्राम पंचायत विकास अधिकारी जैसे सभी एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट रहेगी आपके। और उससे पहले जो सात सौ छियालीस पोस्ट आई थी, जिसमें समाज कल्याण अधिकारी, सर्वे लेखपाल और चकबंदी अधिकारी जैसे पोस्ट थी, उन सभी के लिए ये वीडियो इंपॉर्टेंट रहेगी। तो अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो हम देखते हैं यहाँ पर भारत के प्रमुख दर्रों के, उत्तराखंड के प्रमुख दर्रों के बारे में। तो दर्रे क्या होते हैं पहले तो हमें वो जान लेना चाहिए। तो दो पहाड़ियों के बीच का जो संकरा मार्ग होता है, जिसकी सहायता से हम एक ज़िले से दूसरे ज़िले में आने जाने के लिए हम मार्ग का इस्तेमाल करते हैं। या फिर हम ये कह सकते हैं कि जैसे कि दो श्रेणियाँ, जैसे कि हिमालय की अनेक श्रेणियाँ हैं, ट्रांस हिमालय हो गया और वृहत हिमालय, मध्य हिमालय, इन सभी के आर पार अगर हम जाना चाहते हैं दो पहाड़ियों के बीच में, तो इन दो पहाड़ियों के बीच का जो रास्ता होता है उसको हम बोलते हैं दर्रा। और जो दर्रा है इसको हम गिरिद्वार, धुरा या फिर पास भी कहते हैं। ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि दर्रे को अन्य किस नाम से जाना जाता है, तो वहाँ पर ऑप्शन में अगर ये आपको दिखाई देंगे तो आप उसको टिक कर सकते हैं, गिरिद्वार, धुरा या फिर पास, इन सभी को हम दर्रे कहते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं ये है दर्रों की कुछ फ़ोटोज आपके सामने। यहाँ पर एक पहाड़ी यहाँ पर है, एक पहाड़ी यहाँ पर, और बीच में से जो ये रास्ता दिखाई दे रहा है ये दर्रा कहलाता है। इसके अलावा और भी देखेंगे आप यहाँ पर फ़ोटो तो आप देख सकते हैं ये कितना अच्छा सुंदर दिखाई दे रहा है। दो पहाड़ियों के बीच का जो रास्ता होता है वो दर्रा कहलाता है। ठीक है, ये सभी उत्तराखंड के हैं और ये आप देख सकते हैं दर्रे किस प्रकार से हैं। यहाँ पर मैंने दर्रों को यहाँ पर आपको समझाने के लिए मैप का सहारा लिया है, जो कि हमारे पास उत्तराखंड का मैप है। आप यहाँ पर उत्तराखंड के मैप में देख सकते हैं। सबसे पहले तो आपको जितने भी उत्तराखंड के तेरह ज़िले हैं इन सभी की लोकेशन आपको पता होनी चाहिए कि कौन सा ज़िला कहाँ पर है। तो मैं एक थोड़ा सा आइडिया आपको दे देता हूँ। जो यहाँ पर आपको एक लाइन दिख रही है यहाँ पर जो मैंने ड्रॉ कर दी, इसके राइट में अगर आप जाएंगे तो ये है कुमाऊँ का हिस्सा और इसके लेफ्ट में अगर आप जाएंगे तो ये है गढ़वाल का हिस्सा। तो कुमाऊँ का हिस्सा छोटा है और गढ़वाल का हिस्सा ज़्यादा है। और कुमाऊँ में अगर हम बात करेंगे तो पिथौरागढ़ सबसे ऊपर, फिर बागेश्वर, फिर अल्मोड़ा, फिर नैनीताल और उधम सिंह नगर, और इनके साथ कोने में यहाँ पर छुपा हुआ एक चंपावत भी है। और इसी तरीके से अगर हम गढ़वाल की बात करें तो सबसे पहले यहाँ से स्टार्ट करते हैं नीचे से।
हरिद्वार, ऊपर देहरादून और उत्तरकाशी, और उसके साइड में हम चलेंगे तो टिहरी गढ़वाल, रुद्रप्रयाग सबसे छोटा है यहाँ पर देख लेंगे आप क्षेत्रफल की दृष्टि से, पौड़ी गढ़वाल और फिर चमोली। तो आप यहाँ पर देख रहे हैं कि अगर कोई भी दो सीमाएं अगर आपको मिल रही हैं तो उनके बीच में अगर हमने एक रास्ते से दूसरे रास्ते में जाना है तो दर्रों की सहायता से जाना पड़ेगा। जैसे अगर यहाँ पर देखें हम पिथौरागढ़ और बागेश्वर के बीच में अगर हमने जाना है दर्रे की सहायता से, तो यहाँ पर मैंने यहाँ पर दिखा रखा है, देखिए इस दर्रे को बोलते हैं ट्रेल पास। तो सबसे पहले हम पिथौरागढ़ के बारे में देख लेते हैं, पिथौरागढ़ ज़िले से कितने दर्रे यहाँ पर कनेक्ट हो रहे हैं। तो पिथौरागढ़ से हम देख लेते हैं, ऊपर आप जाएंगे तो उत्तर में तो यहाँ पर आपको चीन तिब्बत दिखाई देगा उत्तराखंड के। तो तिब्बत के साथ या फिर चीन के साथ कौन कौन से दर्रे लगे हैं पिथौरागढ़ के डिस्ट्रिक्ट के साथ, वो देख सकते हैं आप यहाँ पर। ये बाउंड्री बनाती है यहाँ पर। तो सबसे पहले यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर डैश डैश करके दिखा रखे हैं दर्रों को। तो सबसे पहले मुंशिया दर्रा और गुलेला दर्रा, लिपुलेख दर्रा और दारमिया दर्रा, और ये सभी क्या है पिथौरागढ़ के साथ चीन अपनी सीमा को साझा करता है। लिपुलेख दर्रे के बारे में आपने बहुत सारी न्यूज़ें सुनी होंगी, तो यहाँ पर विवाद चलता रहता है। और इसके साथ पिथौरागढ़ की सीमा के साथ आप देख सकते हैं यहाँ पर चंपावत भी अपना एक दर्रा साझा करता है, इसको बोलते हैं लासपा दर्रा। और बागेश्वर के साथ भी यहाँ पर एक दर्रा है, उसको बोलते हैं हम ट्रेल पास। और यहाँ पर अगर देखेंगे तो कुमाऊं से गढ़वाल के बीच में जो दर्रा आता है वो होता है पिथौरागढ़ से चमोली के बीच में, उसको बोलते हैं हम बाराहोती दर्रा। तो ये तो थे पिथौरागढ़ से कनेक्ट होने वाले दर्रे। इसके अलावा अगर हम देखते हैं यहाँ पर चमोली के ओर चलते हैं, चमोली में देखेंगे तो यहाँ पर आप चमोली के साथ तिब्बत की सीमा के साथ जो दर्रे बन रहे हैं वो देखेंगे आप यहाँ पर। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं यहाँ पर ये माड़ा दर्रा है, माड़ा गांव भी है, ठीक है, जो उत्तराखंड का अंतिम गांव है उसको माड़ा गांव बोलते हैं। और यहाँ पर माड़ा दर्रा भी है, आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर किंगरी बिंगरी है तिब्बत सीमा पर, और फिर नीति दर्रा भी यहाँ पर चमोली पर है। इसके साथ ही और देखेंगे यहाँ पर हम उत्तरकाशी भी यहाँ पर दिखाई दे रहा हमको। उत्तरकाशी में यहाँ पर मुलिंगला दर्रा दिखाई दे रहा है एक तो, और देखते हैं उत्तरकाशी से कनेक्टेड दर्रे। उत्तरकाशी से एक कनेक्टेड दर्रा यहाँ पर आपको श्रृंगकंठ दर्रा दिखाई दे रहा है, जो कि यहाँ पर हिमाचल प्रदेश के साथ अपनी सीमा को साझा करता है। तो ये एकमात्र ऐसा दर्रा है जो अलग दूसरे राज्य से सीमा साझा करता है, और बाकी तो आप देख रहे हैं यहाँ पर जो भी दर्रे हैं वो दूसरे देश के साथ सीमा को साझा कर रहे हैं। लेकिन जो ये श्रृंगकंठ दर्रा है ये हिमाचल प्रदेश यानी कि दूसरे राज्य के साथ साझा करता है, इसलिए ये क्वेश्चन में एग्जाम में बनता है। तो आप यहाँ पर आंसर बताएंगे कि उत्तरकाशी और हिमाचल प्रदेश के बीच में श्रृंगकंठ दर्रा स्थित है। तो ये थे इम्पोर्टेंट दर्रे। अब हम इसको एक ये तो हमने नक्शे में देखा कि किस तरीके से दर्रे हैं। अब हम वैसे देख लेते हैं, मैंने यहाँ पर आपके लिए नोट्स तैयार कर रखे हैं। तो प्रमुख दर्रों में यहाँ पर सबसे पहले हम देख लेते हैं पिथौरागढ़ और तिब्बत मार्ग पर। पिथौरागढ़ और तिब्बत मार्ग पर लिपुलेख दर्रा, मानसिया दर्रा, दारमा और गुलेला दर्रा, ये चार दर्रे हैं जो कि पिथौरागढ़ और तिब्बत मार्ग पर आपको याद करने हैं। इसके अलावा यहाँ पर हम चमोली की बात करें तो चमोली और तिब्बत मार्ग पर नीति दर्रा, किंगरी बिंगरी, माड़ा दर्रा, इसको डुंगरीला दर्रा भी बोलते हैं, ठीक है, माड़ा दर्रा को डुंगरीला दर्रा भी बोलते हैं, बालचा दर्रा, तंजुन दर्रा और फिर यहाँ पर चोर होती दर्रा, ये सभी क्या हैं, चमोली पर स्थित हैं और ये तिब्बत के साथ अपनी सीमा को बनाते हैं, यानी कि इन इस रास्ते से हम तिब्बत जा सकते हैं। इसके अलावा उत्तरकाशी तिब्बत मार्ग पर देखते हैं। उत्तरकाशी के साथ यहाँ पर मैंने अभी बताया आपको थांगला दर्रा, मुलिंगला दर्रा और सांगचोकला, आदिन कौल दर्रा और नेलंग दर्रा और वाली दर्रा। ये थोड़े से टफ नाम अलग टाइप से दिखाई देंगे आपको, तो आपको इनको रट लेना है इसी तरीके से। इनके मैंने कोई ट्रिक नहीं बना रखी क्योंकि ट्रिक बनाने की ज़रूरत है नहीं, क्योंकि नक्शे में मैंने आपको दिखा दिया है। और वैसे भी अगर ट्रिक बना भी देंगे तो ट्रिक भी आपको याद करनी ही पड़ेगी, इसलिए आप इनको एज it is ऐसे याद कर लीजिएगा तो वो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। और अब हम यहाँ पर देखते हैं पिथौरागढ़ और चमोली मार्ग पर बाराहोती दर्रा और लातू धुरा दर्रा है, टोपी धुरा टोपी धुंगा दर्रा भी है और मार्च योग दर्रा जो कि चमोली और पिथौरागढ़ के बीच में स्थित है। इसके अलावा यहाँ पर देखेंगे तो ट्रेल पास जो दर्रा है, ट्रेल पास ये पिथौरागढ़ और बागेश्वर मार्ग पर स्थित है। लासपा दर्रा मैंने बता दिया था आपको, चंपावत और पिथौरागढ़ मार्ग पर स्थित है। और श्रीकंठ दर्रा भी मैंने बताया आपको, हिमाचल प्रदेश के साथ एकमात्र दर्रा जो कि शेयर करता है अपनी बाउंड्री को। और लास्ट में एक देखेंगे हम यहाँ पर सिनला दर्रा जो कि दारमा और ब्यास घाटी के मध्य है, इंपॉर्टेंट है ये आपके एग्जाम के लिए, तो इसको आप रट सकते हैं। दारमा और ब्यास घाटी के बीच में यहाँ पर सिनला दर्रा पाया जाता है। तो ये थे आज के इम्पोर्टेंट महत्वपूर्ण कुछ दर्रे जो कि उत्तराखंड से संबंधित थे, तो ये आपने याद करने हैं। और इसी तरीके से आप आने वाली वीडियो के लिए यहाँ पर चैनल को सब्सक्राइब करें ज़रूर और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। Thank you so much. आज के वीडियो में इतना ही।